Good afternoon friends, Bharat और बांग्लादेश के बीच में आज देश की राजधानी में दूसरा टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा, यानी कि दिल्ली में पूरी तैयारी हो चुकी है। भारतीय टीम के सामने में सबसे बड़ी चुनौती है कि वो यहीं पर मैच जीते और श्रृंखला यहीं पर जीत करके तीसरे टी ट्वेंटी की तैयारी करे। बांग्लादेश के पास में सबसे बड़ी चुनौती यह है कि भाई किसी भी हाल में उनको दिल्ली में टी ट्वेंटी जीतना होगा, अपनी इज्जत बचानी पड़ेगी, नहीं तो सुपड़ा साफ टी ट्वेंटी में भी होने का पूरा खतरा इनके ऊपर मंडराते हुए नजर आएगा। लेकिन इन तमाम गहमा गहमी के बीच में सुपरस्टार खिलाड़ी ने संन्यास की घोषणा कर दी है, यानी कि एक बड़ा सेटबैक टीम के लिए। इंडिया वर्सेस बांग्लादेश सीरीज के बीच में इस तरीके की खबर आई थी, किसी ने सोचा नहीं था, अचानक ही ये खबर आई कि भाई सुपरस्टार खिलाड़ी ने कहा कि that is my last series, यानी कि ये मेरा आखिरी सीरीज है, इसके बाद मैं खेलते हुए नहीं देखूंगा। तो कौन से खिलाड़ी ने संन्यास लेने की घोषणा की है? और याद रखें बहुत बड़ा प्लेयर है, बहुत बड़ा स्टार, सुपरस्टार ALL ROUNDER है, संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। यह मैं आपको बताता हूं, चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, और कौन से शहर से आप इस वीडियो को देख रहे हैं आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। यार दूसरे टी ट्वेंटी मैच से ठीक पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ और वहां पर आए थे बांग्लादेश के सुपरस्टार ALL ROUNDER mahmudullah. आपको याद होगा कि मयंक यादव ने अपना पहला शिकार mahmudullah को बनाया टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, लेकिन किसी ने यह नहीं सोचा था कि अचानक ही आकर के इन्होंने अब संन्यास की घोषणा करनी है, और ये उन्होंने कर दी mahmudullah ने। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कल क्लियर कट कहा कि यार अब ये जो आखिरी दो मैचेस बचे हैं दिल्ली और हैदराबाद में, उसके बाद में टी ट्वेंटी फॉर्मेट से संन्यास ले लूंगा और सिर्फ वो ओडीआई खेलते हुए नजर आएंगे। ऑलरेडी टेस्ट मैचेस से पहले mahmudullah ने सी, संन्यास ले लिया था, तो अब सिर्फ और सिर्फ ओडीआई मैच खेलते हुए नजर आएंगे। लेकिन बहुत बड़े प्लेयर रह चुके हैं बांग्लादेश के, चैंपियन खिलाड़ी रह चुके हैं। जैसे हम लोग hardik pandya की बात करते हैं, hardik pandya का लेवल और आप फिल्टर कर लीजिए। mahmudullah ने अपने करियर की शुरुआत गेंदबाज के तौर पर की, लेकिन सुपरस्टार बल्लेबाज बन गए। कुल मिलाकर के इन्होंने 50 टेस्ट मैचेस खेले हैं बांग्लादेश के लिए, और इन 50 टेस्ट मैचेस में 5 शतक हैं mahmudullah के नाम। इसके अलावा 132 ओडीआई मैच खेले हैं और अभी आगे खेलेंगे। हो सकता है 2027 में आप ओडीआई वर्ल्ड कप इनको खेलते हुए देखें। 4 शतक इन्होंने वहां पर भी लगाया है और एक सौ उनचालीस टी ट्वेंटी मैच खेले। अगर दो और खेलते हैं तो 141 टी ट्वेंटी मैच खेलने के बाद संन्यास लेते हुए mahmudullah आपको नजर आएंगे। यानी कहने का मतलब यह है कि इंटरनेशनल लेवल पर mahmudullah के नाम 9 शतक हैं, 9 सेंचुरीज mahmudullah ने लगाए हैं। लेकिन अचानक ही आपने देखा होगा कि दो बड़े प्लेयर्स ने संन्यास की घोषणा कर दी। जब कानपुर टेस्ट मैच था तो शाकिब अल हसन ने कहा कि या तो ये मेरा आखिरी टेस्ट मैच होगा और अगर बांग्लादेश मुझे एक और टेस्ट मैच खेलने का मौका देती है मीरपुर में तो मैं चाहूंगा कि अपने घर में मैं संन्यास लूं। तो चलो उन्होंने भी इंडियन तौर पे ही संन्यास की घोषणा कर दी, ऐलान कर दिया, और अब बांग्लादेश के लिए mahmudullah ने भी ऐलान कर दिया। लेकिन हमें इन सब चीज़ों को भुला करके अपने गेम पर कंसंट्रेट करना है, भारतीय टीम को अपने गेम पर कंसंट्रेट करना है, suryakumar yadav को अपनी कप्तानी पर, बाकी खिलाड़ियों को अपने अपने रोल पर ध्यान लगाना है, क्योंकि ये बहुत अहम मैच है। आज का मैच अगर हम जीत गए तो फिर 12 तारीख का मैच जीतते ही सुपड़ा साफ कर देंगे। और बहुत कम ऐसे देखने को मिला है कि कोई टूरिंग टीम आई हो और एक भी मैच जीत करके नहीं गई हो। इसी टीम ने पाकिस्तान को 2-0 से पाकिस्तान में हराया था और इस समय एक मैच जीतने के लिए इस समय बांग्लादेश की टीम संघर्ष करती हुई नजर आ रही है। तो ये एक स्टेटमेंट है भारतीय क्रिकेट के क्रिकेटर्स के द्वारा, और वो भी आपके मेन मेन प्लेयर नहीं है। चलिए रोहित शर्मा, विराट कोहली तो टी ट्वेंटी से संन्यास ले लिया, रविंद्र जाडेजा ने, लेकिन फिर भी बुमराह नहीं खेल रहे हैं और भी कई सारे आपके शुभमन गिल नहीं है, जायसवाल नहीं है। इसके बावजूद हमारी टीम जिस तरीके से पहले मैच में जीती है, बांग्लादेश के लिए ये एक नाक की लड़ाई है दिल्ली में जो टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा। एंड भारतीय टीम के लिए भी बहुत बड़ा मैच है, क्योंकि यहां जीते देश की राजधानी में तो सीरीज भी हम अपने नाम कर लेंगे लेंगे। लेकिन इसी बीच mahmudullah ने संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। आखिरी दो मैचेस जो इस समय बाकी है वो उनका आखिरी टी ट्वेंटी मैच होगा। इसके बाद वो टी ट्वेंटी फॉर्मेट नहीं खेलेंगे। तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, चैनल को Subscribe कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा।